नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं आप लोग भी अच्छे होंगे सबसे पहले आप लोगों को मकल शंक्रांती की धेरों सुपकामना आए आज हम बनाने जा रहे हैं तिल के लड़ू जो मकल शंक्रांती स्पेसल है हैं कि सर्दियों मैं ही बना जाते हैं क्योंकि ये गरम होते हैं कहीं कई ही पर इन्हें तिलकुट के लड़ू भी कहते हैं क्योंकि यह तिल और गुड़ के साथ बनाया जाते हैं इसके लिए हम लेगे दो कप तिल 200 ग्राम गुड़ लिया है 100 ग्राम मौफली दाना चलिए अब बलड्डू बनाना शुरू करते हैं जिसके लिए लिया है हमने एक पैन तिल को इसमें डाल कर ब्राउन होडे तक भून लेंगे जब यह चटकने लग जाए और इसका कलर भी चेंज हो जाए हलका ब्राउन तो आप इसको उल्लियों से दवा कर भी देख सकते हैं यह आराम चे तूट जाता है तो इसका मतलाव है अच्छी से मौन चुका है इसकी बार कडाई में दोड़ी सी मूंफली दाना डाल कर उसको भी हलका सा रोस्ट कर लेंगे उसके बार एक मीडियम साइज के चमच के बरावर की लेंगे गुड को पहले से बारिक तोल लिए जिससे आराम से मेल्ट हो जाए कम टाइम पे गुड को मैल्ट करने टाइम दिएанс रखना होता है यह जादा करम नहीं हो जाए जादा करम होने से लड़्टू टाइट हो जाते हैं और अगर कम करम हुआ तो लड़्टू फिर बंद नहीं पाते हैं इसमें छाक आना शुरू हो गया है इसका मतलब यह अच्छे से पक चुका है इसे चैक करने के लिए बाउल लेते हैं बाउल में पानी लेकर आप थोड़ा सा मिस्रण इसमें डाले और हाथों से दवा के देखिए ना यह चेपक रहा है और यह ना टाइट हुआ है आराम से सौफ्ट सौफ्ट दव रहा है तो इसका मतलब यह अच्छे से तयार हो चुका है इसके बाद आप इसमें तिल मूफली के दाने और आप अपने एकॉर्डिंग इसमें कोई भी ड्राइफूर से एट्स कर सकते हैं जैसे काजू बादाम इलाइची पाउडर मैंने स्कीप किया है मूफली के दानों को थोड़ा क्रेश कर लिया था जिससे लड़ों का टेस बनाईएगा मिस्तर ठंडा होने पर टाइट हो जाता है तो आप इतने हाथों में पानी और गीली लगाकर इसे जल्दी जल्दी बनाईएगा तिल से मावा के लड़ों तिल मावा बाटी और भी बहुत सारी जीजे बनाते हैं दोस्तो लड़ों बनकी तयार है आप इन्हें एयर टाइट कंटेनर में बनके रखेगा आप इसे एक दो महिने तक स्टोर करके भी रख सकते हैं यकीन मानिये ये लड़ों इतने स्वाधिस्ट होते हैं कि जब भी आप प्लेट में रखेगे तो आपकी प्लेट में एक दी लड़ों नी बचेगा अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हूं तो लाइक शियर सब्सक्राइब केजिए थैंक यू